सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Examमंथन24x7 को और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं विकास आप सभी का एग्जाम मंथन पर स्वागत करता हूं। तो हम ancient india के अंतर्गत जो आज का हमारा टॉपिक है वो है जो राजा थे और उनके दरबारी कवि थे, आज उन पर हम बात करने वाले हैं। ठीक है, लास्ट वीडियो में हमने किस पर बात की थी? राष्ट्रकूट वंश और गुर्जर प्रतिहार वंश, जिसके अंतर्गत हमने गुप्तोत्तर काल और गुप्त काल को कंप्लीट कर लिया था। आज ये छोटा सा टॉपिक है जिससे एग्जाम में बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ये मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, ये आपको पता है कि एग्जाम में इस वाले टॉपिक से बहुत ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ना ही हम इस टॉपिक को कवर करेंगे, दरबारियों के बारे में बात करेंगे, साथ ही साथ ये भी बात करेंगे कि किस प्रकार क्वेश्चन आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, कुछ एक्स्ट्रा भी बात करते हुए चलेंगे, तो आपको केवल वीडियो को एंड तक सुनना है, ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं है, छोटी वीडियो है। ठीक है, तो आप इसे एंड तक देख सकते हैं, सुन सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं, क्योंकि एग्जाम रिलेवेंट ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। दरबारी कवियों से हमेशा क्वेश्चन पूछे गए हैं, जैसे पूछ लेगा जीमूत वाहन, जीमूत वाहन किसका दरबारी कवि था, किसके दरबारी कवि थे, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इनकी पुस्तक का क्या नाम था, ठीक है ना, इनकी पुस्तक का नाम दे देगा और आपसे पूछ लेगा कि ये किसकी पुस्तक है या फिर किस वंश की पुस्तक है। ठीक है, तो आपको याद रखने हैं ये चीजें। छोटा सा टॉपिक आज कवर कर लेंगे। मैंने पूरी ancient india से पढ़ के ये कुछ कवियों के नाम निकाले हैं, तो आपको एंड तक ये चीज देखनी है। ठीक है, हो सके तो वीडियो को शेयर कर देना। आइए अपना टॉपिक शुरू करते हैं हम। देखिए, सबसे पहले तो हम इस पर बात करेंगे कि कौन-कौन से, अ, कवि नहीं, मतलब कौन-कौन दरबार में रहा, जरूरी नहीं वो कवि ही रहा, लेखक भी हो सकता है, कोई विदेशी भी हो सकता है, ठीक है, लेकिन दरबार में रहा, हम उन पर बात करेंगे। साथ के साथ उनसे ये भी बात करेंगे कि उनसे क्या क्वेश्चन बन सकते हैं। ठीक है, जैसे कि सबसे पहले राजा लेते हैं चंद्रगुप्त मौर्य। कौन? चंद्रगुप्त मौर्य। तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में जो थे वो कौन थे? कौटिल्य। कौटिल्य के हमें अन्य क्या-क्या नाम देखने को मिलते हैं? चाणक्य, पक्षिल स्वामी, ठीक है ना, चाणक्य, विष्णुगुप्त, पक्षिल स्वामी, ये अन्य नाम है किसके? कौटिल्य के। ठीक है, इनकी पुस्तक का नाम है अर्थसागर, जो कि एक ताड़ के पत्ते पर लिखी गई थी संस्कृत भाषा में, उसका 1915 में इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट हम देखते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में एक और थे मेगस्थनीज। कौन? मेगस्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में ही थे। इनकी पुस्तक का नाम इंडिका है, पुस्तक का नाम इंडिका है, और ये भारत में 4 वर्षों तक रहे। कितने वर्षों तक? 4 वर्षों तक भारत में रहे। और चंद्रगुप्त मौर्य का युद्ध हुआ था सेल्यूकस निकेटर। सेल्यूकस निकेटर जो था वो किसका सेनापति था? तो वो सिकंदर का सेनापति था। सिकंदर और राजा पोरस के बीच हाइडेस्पीच या फिर वितिस्ता का युद्ध हुआ था। उसके दो सेनापति आपको मुख्य रूप से याद रखने, सेल्यूकस और नियारकस। सेल्यूकस का युद्ध हुआ चंद्रगुप्त मौर्य के साथ और सेल्यूकस हारा, जिसके कारण सेल्यूकस को अपनी पुत्री का विवाह करना पड़ा चंद्रगुप्त मौर्य के साथ। ठीक है, चंद्रगुप्त मौर्य के साथ। चंद्रगुप्त मौर्य के साथ अपनी पुत्री का विवाह किया, उसका मन लगा रहे, ठीक है, ताकि उसको ऐसा ना लगे कि वो किसी दूसरे घर जा रही है। इसीलिए सेल्यूकस ने एक व्यक्ति अपनी पुत्री के साथ भेजा जिसका नाम था मेगस्थनीज। ठीक है ना, तो मेगस्थनीज किसके समय भारत आया? चंद्रगुप्त मौर्य के समय भारत आया। ठीक है, इसकी पुस्तक का नाम इंडिका है और यह भारत में चार वर्षों तक रहा। अब देखते हैं आखिरकार इंडिका पुस्तक में भारत के बारे में क्या लिखा है मेगस्थनीज ने। ठीक है, जैसे कि भारत का आकार चतुर्भुज था, ऐसा लिखा है मेगस्थनीज ने। सेकंड बात, भारत के लोग ब्याज पर पैसा नहीं लेते थे, नहीं देते थे। ठीक है, थर्ड चीज, राजा की अंगरक्षक लड़कियाँ होती थी, यानी औरतें राजा की अंगरक्षक होती थी। फोर्थ चीज, भारत में कभी अकाल नहीं पड़ा। ठीक है, फिफ्थ चीज आपको याद रखनी है कि भारत में दास प्रथा नहीं थी। ठीक, समाज जो था वो सात वर्गों में विभाजित था। ठीक है, और पाटलिपुत्र को पोलीप्रोथा कहा जाता था। लास्ट चीज आपको याद रखनी है, लोग जो थे वो हेराक्लीज, ठीक ना, हेराक्लीज यानी कृष्ण और डायनोसियस यानी शिव की पूजा करते थे। ठीक, यानी जो लोग थे वो शिव और कृष्ण की पूजा करते थे। यानी पूछे तो हेराक्लीज किसे कहा गया? कृष्ण को कहा गया। बात करें डायनोसियस किसे कहा गया तो वो भगवान शिव को कहा गया। ठीक है, तो आपको चंद्रगुप्त मौर्य से संबंधित जो बातें याद रखनी है वो ये है कि कौटिल्य जो थे वो चंद्रगुप्त के दरबार में थे, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में थे। उनका अन्य नाम है पक्षली स्वामी, ठीक है, विष्णुगुप्त और कौटिल्य चाणक्य। ठीक है, उनकी पुस्तक है अर्थशास्त्र, जो कि ताड़ के पत्ते पर संस्कृत भाषा में लिखी हुई मिली थी और उसका 1915 में इंग्लिश में ट्रांसलेशन हुआ। उसके बाद बात करते हैं मेगस्थनीज। तो मेगस्थनीज जो था वो सेल्यूकस निकेटर का सेनापति था। ठीक है, और चंद्रगुप्त मौर्य का युद्ध हुआ था किसके साथ? सेल्यूकस के साथ, जिसके कारण सेल्यूकस को अपनी पुत्री का विवाह करना पड़ा चंद्रगुप्त मौर्य के साथ। और चंद्रगुप्त मौर्य के साथ ही अपनी उसकी अपनी पुत्री के साथ सेल्यूकस ने मेगस्थनीज को भेजा, जिसकी पुस्तक का नाम इंडिका है। उसने निम्न बातें कही हैं भारत के बारे में, जैसे भारत का आकार चतुर्भुज है, यहाँ के लोग सूद पर यानी ब्याज पर पैसे नहीं देते हैं, यहाँ पर कभी अकाल नहीं पड़ा, राजा की जो अंगरक्षक है वो स्त्रियाँ होती हैं, ठीक है, समाज सात वर्गों में विभाजित था, ठीक, अकाल कभी नहीं पड़ा, दास प्रथा थी नहीं, ठीक है, पाटलिपुत्र को पोलीप्रोथा कहा जाता था और यहाँ के लोग हेराक्लीज यानी कृष्ण और डायनोसियस यानी शिव की पूजा करते थे। ये चीजें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट हम देखते हैं वो है पुष्यमित्र शुंग। तो पुष्यमित्र शुंग के दरबार में एक कवि रहे जिनका नाम था पतंजलि, ठीक है ना, कवि या फिर चिकित्सक भी कहते, कह सकते हैं पतंजलि, ठीक है ना। पतंजलि जो थे किसके दरबार में रहे? पुष्यमित्र शुंग के दरबार में रहे और ये इनके गुरु थे। किसके? पुष्यमित्र शुंग के गुरु थे।
कौन? पतंजलि। और इन्होंने पुष्यमित्र शुंग के लिए दो अश्वमेध यज्ञ भी कराए, दो अश्वमेध यज्ञ भी कराए। देखिए प्राचीन भारत में अश्वमेध यज्ञ कराना एक बहुत बड़ी बात होती थी। यदि किसी राजा ने अश्वमेध यज्ञ कराया तो समझ लीजिए जनता के दिमाग में उसका भय बैठ जाना निश्चित था। कारण ये था कि अश्वमेध यज्ञ में बहुत ज्यादा धन खर्च होता था, बहुत ज्यादा अनाज खर्च होता था, ठीक है ना, बलियां दी जाती थी। बलियों का मतलब ये समझिए आप, देखिए अनाज, अनाज की आहुति दी जाएगी तो अनाज खर्च होगा, ठीक है ना, उससे हमारा वणिक वर्ग जो होगा वो प्रभावित होगा, ठीक है। तो लोगों में भय बैठता था। भय कैसे बैठता था? आज आप अपने मोहल्ले में आज पैसा खर्च करिए, खूब दबा के खूब पैसा खर्च करें तो आपसे लोग एक इनडायरेक्टली डरने लगेंगे, क्योंकि सोचेंगे इसके पास पैसा है, पैसा है तो ये कुछ भी कर सकता है, तो एक डर बनता था। तो जो भी राजा होते थे यदि वो अश्वमेध यज्ञ करा देते थे तो उनका भय बैठ जाता था जनता में, ठीक है। इसी कारण राजा बहुत फेमस हुए जिन्होंने अश्वमेध यज्ञ कराया, जैसे कि पतंजलि ने कराया था पुष्यमित्र शुंग के लिए दो यज्ञ, और समुद्रगुप्त जो था उसने पांच अश्वमेध यज्ञ कराए और उसे कहा गया इसने पूरे भारत को पांच अश्वमेध यज्ञों में जीत लिया, यानी एक अश्वमेध यज्ञ कराया तो आधे भारत को जीत लाया। इस प्रकार की बातें कही जाती हैं, ठीक है। तो आपको याद रखनी है, ये कभी पूछा नहीं जाएगा, ठीक है। तो पतंजलि जो थे वो पुष्यमित्र शुंग के गुरु थे। कौन थे? गुरु थे। और इन्होंने पुष्यमित्र शुंग के लिए दो अश्वमेध यज्ञ कराए। कितने? दो अश्वमेध यज्ञ कराए, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं कनिष्क। तो कनिष्क के दरबार में आपको छह याद रखने हैं, छह कवि याद रखने हैं। कौन कौन? गुरु पार्श्व बहुत ज्यादा पूछा जाएगा, यहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा, याद रखना, अच्छे से पढ़ना। गुरु पार्श्व, नागार्जुन, ठीक है, चरक, वासुमित्र, अश्वघोष और अजय सिलास, ठीक है। छह नाम आपको अच्छे से रट लेने हैं, घोट लेने हैं, ठीक है। गुरु पार्श्व, नागार्जुन, चरक, वासुमित्र, अश्वघोष और अजय सिलास। जो चरक थे वो कौन थे? वो चिकित्सक थे, वो चिकित्सक थे। बात करें अजय सिलास तो इंजीनियर थे। कौन थे? इंजीनियर थे, ठीक है, इंजीनियर थे हमारे अजय सिलास। तो आपको छह नाम अच्छे से याद रखने हैं, नागार्जुन, गुरु पार्श्व, चरक, वासुमित्र, अश्वघोष और अजय सिलास, जिसमें से चरक चिकित्सक थे, अजय सिलास इंजीनियर थे। 78 एडी में कनिष्क ने अपना राज्याभिषेक कराया और राज्याभिषेक की खुशी में शक संवत की शुरुआत की। शक संवत की शुरुआत की। तो आपको याद रखना है कनिष्क ने 78 एडी में राज्याभिषेक कराया और शक संवत की शुरुआत की। किसने की? कनिष्क ने की, ठीक है। कब की? 78 एडी में की। नेक्स्ट हम बात करते हैं विक्रमादित्य यानी चंद्रगुप्त द्वितीय।
चंद्रगुप्त द्वितीय। चंद्रगुप्त द्वितीय जो था यानी विक्रमादित्य जो था, उसके दरबार में आपको आठ याद रखने हैं, आठ याद रखने हैं, बहुत अच्छे से याद रखने हैं, ठीक है। आठ कौन कौन? कालिदास, धन्वंतरी, शंकु, भारुचि, वराहमिहिर, क्षपणक, अमर सिंह, वेताल भट्ट और घटकर्पण, ठीक है। यहां से क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे गए हैं और ये आपको भी पता है, आपने भी एग्जाम दिए होंगे और देखा भी होगा क्वेश्चन किस प्रकार पूछे गए हैं। तो आपको विक्रमादित्य यानी चंद्रगुप्त द्वितीय के दरबार में आपको आ-, नौ याद रखने हैं, कौन कौन? कालिदास, भारुचि, अमर सिंह, धन्वंतरी, वराहमिहिर, वेताल भट्ट, शंकु, क्षपणक और घटकर्पण। ये थे हमारे किसके? चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर विक्रमादित्य के दरबार में। चंद्रगुप्त द्वितीय या फिर विक्रमादित्य की शादी किसके साथ हुई थी? कुबेर नाग, नागवंश की राजकुमारी, ठीक है, जिनके कुबेर नाग और चंद्रगुप्त द्वितीय दोनों से एक पुत्री हुई जिसका नाम था प्रभावती। किसका क्या नाम था? प्रभावती। यदि बात करें किसकी, यदि बात करें हम चंद्रगुप्त द्वितीय की, तो ये पहला राजा था गुप्त वंश का जिसने चांदी के सिक्के शुरू किए थे, चांदी के सिक्के शुरू किए थे, ठीक है। चंद्रगुप्त के समय में ही जो फाहियान था वो भारत आया था, फाहियान भारत आया था और उसकी पुस्तक का नाम था फोको की, फोको की। तो आपको एक और नाम याद रखना है फाहियान, जिसकी पुस्तक का नाम है फोको की, यहां लिख दे रहा हूं फोको की। और इस फोको की पुस्तक में बताया गया है कि चंद्रगुप्त मौर्य के बाद, चंद्रगुप्त द्वितीय यानी विक्रमादित्य के बाद ही, इसके शासनकाल के बाद ही नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना हुई थी, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं, नेक्स्ट है हर्षवर्धन। तो हर्षवर्धन के दरबारी आपको दो याद रखने हैं, बाणभट्ट और ब्रह्मगुप्त। कौन कौन? बाणभट्ट और ब्रह्मगुप्त, जिसमें से बाणभट्ट की दो पुस्तकें हैं, कादम्बरी और हर्षचरित्र, ठीक है ना। बाणभट्ट और ब्रह्मगुप्त आपको याद रखने हैं। बाणभट्ट की दो पुस्तक हैं, कादम्बरी और हर्षचरित्र। बात करें ब्रह्मगुप्त की, तो ब्रह्मगुप्त की पुस्तक का नाम है ब्रह्म स्फुट सिद्धांत, ब्रह्म स्फुट सिद्धांत, तो ये आपको याद रखना है। यदि बात करें महिपाल प्रथम, तो महिपाल प्रथम के आपको दरबारी याद रखने हैं जीमूत वाहन, जिनकी पुस्तक है दयाभाग सागर, दयाभाग सागर। यदि बात करें रामपाल, तो रामपाल के समय में आपको एक याद रखने हैं संध्याकर नंदी, जिनकी पुस्तक का नाम है रामपाल चरित्र, और इस रामपाल चरित्र में केवर्त जनजाति विद्रोह देखने को मिलता है। केवर्त जनजाति विद्रोह के समय ही महिपाल द्वितीय की मृत्यु हुई थी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। यदि बात करें पृथ्वीराज चौहान, तो पृथ्वीराज चौहान के दरबारी आपको याद रखने हैं चंद्र बरदाई, जिनकी पुस्तक का नाम है पृथ्वीराज रासो, ठीक। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं सिंह विष्णु, तो सिंह विष्णु के दरबार में आपको याद रखने हैं कौन? कीर्ता अर्जुनियम। कीर्ता अर्जुनियम किसके दरबारी कवि थे? तो सिंह विष्णु के दरबारी कवि थे, जो कि एक पल्लव राजा थे। कैसे थे? पल्लव राजा।
पल्लव राजा थे। नेक्स्ट हम बात करें नरसिंह वर्मन द्वितीय, तो नरसिंह वर्मन द्वितीय के दरबारी आपको याद रखने हैं दंडिन। कौन थे? दंडिन थे। उनकी दो पुस्तक आपको अच्छे से याद रखनी है, दास कुमार चरित्र और काव्यार्थ। दास कुमार चरित्र और काव्यार्थ किसकी पुस्तकें हैं? तो दंडिन की पुस्तकें हैं। और किसके दरबारी थे? तो नरसिंह वर्मन द्वितीय के दरबारी थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं पुलकेशिन द्वितीय, तो पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी आपको याद रखने हैं रवि एट्टी। रवि एट्टी जिन्होंने एहोल अभिलेख की रचना की है। एहोल अभिलेख में ही हमें यह देखने को मिलता है कि पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पे हराया था। ठीक है, तो पूछा जाएगा कि पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर हराया था, ऐसा हमें कहां देखने को मिलता है? तो एहोल अभिलेख में देखने को मिलता है। एहोल अभिलेख की रचना किसने की थी? तो रवि एट्टी ने की थी। और रवि एट्टी किसके दरबारी थे? तो पुलकेशिन द्वितीय के दरबारी थे। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं विक्रमादित्य फोर्थ। तो विक्रमादित्य जो चतुर्थ थे उनके दरबारी थे विल्हड़। कौन थे? विल्हड़, जिनकी पुस्तक है विक्रमांक देव चरित्र। विक्रमांक देव चरित्र। तो आपको याद रखनी है चीजें। तो ये थे हमारे दरबारी और उनकी पुस्तकें और उनसे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बातें। उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे से आपको ये वीडियो समझ में आई होगी। ठीक है, ये छोटी सी वीडियो बनाने का कारण ये है, देखिए जब आप एग्जाम देने जाओगे ना तो आपको कंफ्यूजन ना हो, आप सुलझे हुए हो, उलझे हुए ना रहें। ठीक है ना, उलझे ना सिलेबस में। ठीक है, तो सुलझाने का काम मेरा है और पढ़ने का काम आपका है। ठीक है, तो एक बार हम जल्दी से रिवीजन कर लेते हैं हमने क्या पढ़ा। सबसे पहले हमने चंद्रगुप्त मौर्य के बारे में देखा। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आपने दो व्यक्तियों को देखा, कौटिल्य जिनके नाम हमें देखने को मिलते विष्णुगुप्त, चाणक्य और पक्षी स्वामी, जिनकी पुस्तक का नाम था अर्थशास्त्र, और ये ताड़ के वृक्ष, ताड़ के पत्ते पर लिखी हुई मिली थी जो संस्कृत भाषा में थी। 1915 में इसका इंग्लिश में ट्रांसलेशन किया गया। नेक्स्ट हम बात करें मेगस्थनीज, तो मेगस्थनीज चार वर्षों तक भारत में रहा और ये सेल्यूकस निकेटर का दरबार कवि था। ठीक है, जो कि भारत में किसके समय आया? चंद्रगुप्त मौर्य के समय आया। इसकी पुस्तक का नाम इंडिका है। इसने भारत के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें कही हैं, जैसे कि भारत का आकार चतुर्भुज था, भारत का आकार चतुर्भुज था। सेकंड, भारत में अकाल नहीं पड़ता था। थर्ड, भारत में दास प्रथा नहीं थी। फोर्थ आपको याद रखना है जो राजा की अंगरक्षक थी वो महिलाएं थी। फिफ्थ आपको याद रखना समाज तो, समाज जो था हमारा सात वर्गों में विभाजित था। सिक्स आपको याद रखना है कि पाटलिपुत्र को पुलोलिपुत्र कहा जाता था। सेवंथ आपको याद रखना है कि जो भारत के लोग थे वो हेराक्लीज यानी कृष्ण और डायनोसियस यानी शिव की पूजा करते थे। ये चीजें आपको यहां से याद रखनी है। नेक्स्ट हम बात करते हैं किसकी, नेक्स्ट हम बात करते हैं पुष्यमित्र शुंग। तो पुष्यमित्र शुंग के दरबार में जो कवि थे या फिर उनके गुरु थे उनका नाम था पतंजलि, और पतंजलि ने पुष्यमित्र शुंग के लिए दो अश्वमेध यज्ञ भी कराए थे। नेक्स्ट हम बात करते हैं कनिष्क। तो कनिष्क के दरबार में आपको जो मुख्य रूप से याद रखने हैं वो छह हैं। कौन कौन से? गुरु पार्श्व, नागार्जुन, चरक, वासुमित्र, अश्वघोष और अजय सिलास, जिसमें से चरक चिकित्सक थे, अजय सिलास इंजीनियर थे। नेक्स्ट हम बात करें सेवेंटी एट एडी में कनिष्क ने अपना राज्याभिषेक कराया और शक संवत की शुरुआत की। उसके बाद हमने देखा कौन? विक्रमादित्य। विक्रमादित्य या फिर हम कह सकते हैं कि चंद्रगुप्त द्वितीय है, ठीक। तो उनके आपको नौ याद रखने हैं, कालिदास, भारुचि, अमर सिंह, धन्वंतरी, वराहमिहिर, वेताल भट्ट, शंकु, क्षपणक और घटकर्पण, ठीक है ना। और एक और याद रखना आपको, चीनी यात्री फाहियान किसके समय आया था? तो इन्हीं के समय आया था, जिसकी पुस्तक का नाम फोको की है। क्या नाम है? फोको की है, जिसमें नालंदा विश्वविद्यालय के निर्माण के बारे में जानकारी देखने को मिलती है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हर्षवर्धन। तो हर्षवर्धन के समय में आपको दो याद रखने हैं, कौन कौन? वाणभट्ट, वाणभट्ट और ब्रह्मगुप्त। वाणभट्ट की दो पुस्तक कादम्बरी और हर्षचरित्र और ब्रह्मगुप्त की ब्रह्म स्फुट सिद्धांत। नेक्स्ट हम बात करें महिपाल प्रथम। तो महिपाल प्रथम के समय में आपको एक याद रखना है जीमूतवाहन, जिसकी पुस्तक थी दयाभाग सागर। नेक्स्ट उसके बाद बात करें रामपाल रामपाल, तो रामपाल के समय में आपको एक याद रखने है कौन? संध्याकर नंदी, जिसकी पुस्तक का नाम रामपाल चरित्र था और रामपाल चरित्र में केवर्त जनजाति विद्रोह देखने को मिलता है। नेक्स्ट उसके बाद बात करते हैं पृथ्वीराज चौहान। तो पृथ्वीराज चौहान जो थे उनके समय में आपको एक याद रखने है जिनका नाम है चंद्रबरदाई, जिनकी पुस्तक का नाम है पृथ्वीराज रासो। उसके बाद हमने बात की सिंह विष्णु, जो कि एक पल्लव राजा थे। तो सिंह विष्णु के समय में आपको एक याद रखने कीर्ता अर्जुनियम। कौन? कीर्ता अर्जुनियम। उसके बाद हमने बात की पुलकेशिन द्वितीय। तो पुलकेशिन द्वितीय के समय में आपको एक याद रखने रवि एट्टी। रवि एट्टी ने एहोल अभिलेख की रचना की है और एहोल अभिलेख में हमें देखने को मिलता है कि पुलकेशिन द्वितीय ने हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर हराया था। उसके हम बात, बात हम बात करते हैं नरसिंह वर्मन द्वितीय। तो नरसिंह वर्मन द्वितीय के समय में आपको एक याद रखने दंडिन, जिनकी पुस्तक का नाम है दास कुमार चरित्र और काव्यार्थ, ठीक है। लास्ट में हमने बात की विक्रमादित्य फोर्थ। तो विक्रमादित्य फोर्थ के समय में आपको एक याद रखने विलहड़, जिनकी पुस्तक का नाम है विक्रमांक देव चरित्र, विक्रमांक देव चरित्र। तो ये था आज का हमारा छोटा सा टॉपिक जो कि एग्जाम रिलेवेंट बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट था, इसलिए मैं इसके ऊपर वीडियो लेकर आया। तो आपको बताना है कि टॉपिक अच्छा था या नहीं था। दूसरा आपको कमेंट में बताना है कि वीडियो कैसी थी और वीडियो अच्छी लगी तो उसे लाइक कर देना, ठीक है। तो हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। इसी प्रकार हम ancient india को छोटे-छोटे टॉपिक्स में बांटकर खत्म कर लेंगे। आपको महसूस भी नहीं होगा कि ancient india इतनी हार्ड भी थी, ठीक है। बिल्कुल तोड़कर उसे सुलझाकर इजी भाषा में कंप्लीट करेंगे। तो आपका काम रहेगा डेली वीडियो रेगुलर देखना, क्योंकि जब 40-50 वीडियो हो जाएंगी तो ना ही आपका मन करेगा देखने के लिए, ठीक है। और रेगुलर वीडियो रहेंगी, उसकी आप चिंता ना करें, लेकिन आपका काम है वीडियो को शेयर करना, ठीक है, और लाइक करना और कमेंट में बताना कि वीडियो कैसी लगी। इसी प्रकार हम ancient india कंप्लीट करेंगे। नोट्स मैंने डाल दिए हैं तो उन्हें आप देखकर पढ़ सकते हैं। Thank you, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।